हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं उमा शंकर, आप सभी का हमारे चैनल trending pradesh में स्वागत है। दोस्तों, इस video को मैं सुबह सुबह रिकॉर्ड कर रहा हूं, इसलिए हो सकता है थोड़ी पक्षियों की आवाज़ आए। अगर डिस्टर्बेंस होता है तो उसके लिए सॉरी। ये indian constitution का थर्ड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बेसिक्स बताए थे, framing of constitution, preamble. Second lecture में मैंने आपको फंडामेंटल राइट कंप्लीट करवा दिया था। इस video में जो कि थर्ड लेक्चर है, इसमें मैं आपको डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स बताऊंगा, पार्ट फोर। काफ़ी कम आर्टिकल्स पढ़ने हैं इसमें, इसलिए काफ़ी छोटा लेक्चर होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। बिहार और झारखंड के किसी भी सरकारी नौकरी के एडवर्टाइजमेंट की जानकारी और उसके प्रिपरेशन के लिए वीडियो लेक्चर्स आपको यहाँ से प्रोवाइड कराए जाएंगे, इसलिए प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। आवाज़ में थोड़ा सा बदलाव मिलेगा आप लोगों को, क्योंकि मुझे जुकाम हो गया है और इसलिए बोलने में तकलीफ़ हो रही है। खैर कोई बात नहीं। Part four, directive principles of state policy, जिसमें कि आर्टिकल 36 से 51 है, ये आयरलैंड से लिया गया है। यही पार्ट है जो इंडिया को एक वेलफेयर स्टेट बतलाता है। मैं स्टेट स्टेट बोलता हूँ तो प्लीज़ कंफ्यूज मत कीजिएगा। स्टेट का मतलब यहाँ राज्य वाला स्टेट नहीं है, यहाँ यूनियन भी हो सकता है या फिर स्टेट भी हो सकता है, मतलब इंडिया और एनी स्टेट। ये इंडिया को वेलफेयर स्टेट इसलिए बतलाता है क्योंकि इसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं, जो भी आर्टिकल्स हैं, वो इस तरह से हैं कि सभी का विकास हो, सभी का डेवलपमेंट हो, और इसीलिए इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस भी इसे बोला जाता है। एक तरह से ये इंस्ट्रक्शंस है, रिकमेंडेशंस है पॉलिसी मेकर्स के लिए कि जब भी वो किसी तरह का पॉलिसी बनाए, किसी भी तरह का रूल्स बनाए, तो इन सब को देखते हुए बनाए। गवर्नमेंट पे कोई फोर्स नहीं कर सकता है कि इस पे ये आर्टिकल्स हैं, ये लिखा हुआ है तो आपको ऐसा ही पॉलिसी बनाना होगा। गवर्नमेंट अगर चाहे बना सकती है, नहीं चाहे नहीं भी बना सकती है। ये एक तरह से रिकमेंडेशन है कि जब भी आप पॉलिसी बनाएं तो इन सबको देखते हुए बनाएं। तो चलिए हम लोग इसके आर्टिकल्स को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि पार्ट फोर में आर्टिकल 36 से आर्टिकल 51 है, लेकिन सारे आर्टिकल्स नहीं पढ़ने हैं, कुछ ही आर्टिकल्स पढ़ने हैं। तो हम लोग आर्टिकल 40 से स्टार्ट करेंगे। आर्टिकल 40 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पार्ट में। आर्टिकल 40 के according state shall organise village panchayat as units of local self government. मतलब इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग एक विलेज पंचायत होना चाहिए जो एक छोटे से एरिया को कवर करेगा, उसके लिए गवर्नमेंट का काम करेगा। अब इस आर्टिकल में ये लिख दिया गया था, लेकिन इसे इम्प्लीमेंट करने के लिए 1957 में एक कमेटी बनाई गई थी। उस कमेटी का नाम था बलवंत राय मेहता कमेटी। पंचायत राज सिस्टम को इम्प्लीमेंट करने के लिए इस कमेटी को बनाया गया था और इन्होंने फाइनली ये रिकमेंडेशन दिया कि थ्री टायर सिस्टम का गवर्नमेंट होना चाहिए लोकल बॉडी गवर्नमेंट के लिए। और वो क्या है? विलेज पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद।
विलेज पंचायत क्या है? एक या कुछ गांव को मिलाकर उसका जो हेड होगा वो होगा विलेज पंचायत, और ऐसे कुछ विलेज पंचायत को मिलाकर पंचायत समिति बनाया जाएगा। मतलब एक पंचायत समिति में बहुत सारे विलेज पंचायत हो सकते हैं और एक जिला में जितनी भी पंचायत समिति हैं उन सबको मिलाकर एक जिला परिषद बनाया जाएगा। मतलब एक डिस्ट्रिक्ट में, एक जिला में एक जिला परिषद होगा, उसके नीचे बहुत सारे पंचायत समिति होंगे और उसके अंदर बहुत सारे विलेज पंचायत होंगे। इन्होंने ये रिकमेंडेशन दे दिया। अब इसे इम्प्लीमेंट किया गया 1959 में। फर्स्ट विलेज पंचायत बनाया गया राजस्थान में, नागौर नाम का एक जगह है, वहीं पहला पंचायत बनाया गया था। इस नाम को आप लोग याद रखिएगा, नागौर, ये राजस्थान में है। इसके बाद इससे रिलेटेड दो अमेंडमेंट किए गए थे। जब नरसिम्हा राव की सरकार थी इंडिया में, उस समय 1992 में सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट किया गया था, जिसमें पार्ट 9 में ऐड किया गया था पंचायत और शेड्यूल 11 में 29 सब्जेक्ट का एक लिस्ट शामिल किया गया था, जो कि रूरल लोकल गवर्नमेंट के लिए था। पंचायत रूरल लोकल गवर्नमेंट है। और उसी साल सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया गया था। सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट 1992 के तहत पार्ट 9 में पार्ट नाइन ए रखा गया, जिसमें म्यूनिसिपैलिटी को शामिल किया गया था और शेड्यूल 12 में 18 सब्जेक्ट का एक लिस्ट शामिल किया गया। तो ग्रामीण क्षेत्र का जो लोकल बॉडी गवर्नमेंट है उसे पंचायत कहा जाता है, पार्ट 9 में ऐड किया गया था इसे। और शहर का जो लोकल बॉडी गवर्नमेंट है उसे म्यूनिसिपैलिटी कहा जाता है, नगर निगम कहा जाता है, जिसे पार्ट नाइन ए में ऐड किया गया था। तो ये सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट था, आप इसे याद रखिएगा। तो ये था आपका आर्टिकल 40। नेक्स्ट है आर्टिकल 41। इसके according state shall provide right to work subject to its economic capacity. मतलब जिस स्टेट की जैसा कैपेसिटी है, इकोनॉमिक कैपेसिटी जिस तरह से, उसके अकॉर्डिंग वहाँ के लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराएगा। और इसी के तहत बनाया गया है MNREGA, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act. तो ये आर्टिकल 41 के तहत ही बनाया गया है। नेक्स्ट है आर्टिकल 44। बहुत ही ज़्यादा कंट्रोवर्सल है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इस पर डिबेट चलता है। A state shall implement uniform civil code, इसके अकॉर्डिंग यही स्टेटमेंट है। यूनिफॉर्म सिविल कोड का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा, ये इसी आर्टिकल के तहत आता है। अब सवाल उठता है यूनिफॉर्म सिविल कोड है क्या? अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के लिए डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कोई भी रिलीजन हो सभी के लिए रूल्स सेम होने चाहिए। जैसे कि हिंदू धर्म में क्या है कि एक से अधिक शादी कोई भी पुरुष नहीं कर सकता है, ये हिंदू धर्म में है। लेकिन इस्लाम में ऐसा नहीं है। इस्लाम में दो शादी, अगर पत्नी चाहे या ना चाहे दो शादी की जा सकती है, और अगर वाइफ चाहे तो चार शादियां हो सकती हैं। ऐसा है इस्लाम में। तो ये डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हो गए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, कोई भी धर्म हो सभी के लिए रूल्स सेम होने चाहिए। ये है यूनिफॉर्म सिविल कोड। इससे रिलेटेड एक एग्जांपल याद आ गया मुझे, मैं सुनाता हूँ। आपको पता है हेमा मालिनी और धर्मेंद्र, इन दोनों ने इस्लाम कबूल किया है, मतलब लीगल तरीके से वो मुस्लिम है। ऐसा इसलिए जब धर्मेंद्र शादी कर रहा था हेमा मालिनी से तो वो पहले ही शादीशुदा था, और ऐसा कहा जाता है कि वो पहली वाइफ को डिवोर्स नहीं देना चाहता था। लेकिन हिंदू धर्म में क्या है कि फर्स्ट वाइफ के रहते हुए आप दूसरी शादी नहीं कर सकते हैं, ये इलीगल होगा। तो उन्होंने क्या किया, इस्लाम धर्म को कबूल किया, साथ ही साथ हेमा मालिनी ने भी इस्लाम धर्म को कबूल किया। अब इस्लाम में क्या है, पत्नी चाहे या ना चाहे, पत्नी के रहते हुए भी दो शादियां की जा सकती है। तो उन्होंने इस्लाम धर्म कबूल किया, उसके बाद हेमा मालिनी से शादी की। तो ये धर्म चेंज करने का फायदा हुआ। यूनिफॉर्म सिविल कोड का कहना यही है कि रिलीजन कुछ भी हो, सभी के लिए रूल्स सेम होने चाहिए, और ये रूल अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, इसीलिए इस पर सबसे ज़्यादा डिबेट होता है। नेक्स्ट है आर्टिकल 45। आपको याद है मैंने आपको आर्टिकल 21 ए बताया था, right to education at right time, 6 से 14 साल के बच्चों को फ्री में शिक्षा दी जाएगी। ये था आर्टिकल 21 ए में। आर्टिकल 45 के अकॉर्डिंग 14 साल तक के बच्चों को फ्री में तो एजुकेशन देना ही है, साथ ही साथ उनका केयर भी होना चाहिए। ये है आर्टिकल 45 और इसी के तहत मिड डे मील योजना स्टार्ट किया गया है। मिड डे मील स्कीम सबसे पहले तमिलनाडु में स्टार्ट किया गया था और ये सबसे बड़ा न्यूट्रिशनल प्रोग्राम है चिल्ड्रन के लिए। नेक्स्ट है आर्टिकल 48। ये क्या कहता है? State shall organise agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines. इसका मतलब एग्रीकल्चर और पशुपालन से रिलेटेड जो भी लेटेस्ट साइंटिफिक रिसर्च हो रहे हैं वर्ल्ड में, उन रिसर्च का इंडिया में इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। 1965 में ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था वर्ल्ड में by agricultural scientist Norman Borlaug, जिसे वर्ल्ड में ग्रीन रिवॉल्यूशन का फादर भी कहा जाता है। और इसी चीज का इंडिया में इम्प्लीमेंट किया गया एम एस स्वामीनाथन के थ्रू, और इंडिया में इसीलिए ग्रीन रिवॉल्यूशन का फादर एम एस स्वामीनाथन को कहा जाता है। तो ये था आर्टिकल 48। नेक्स्ट है आर्टिकल 48 ए। ये कैसे आया वो अमेंडमेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि आर्टिकल 48 ए कहता क्या है। इसमें क्या है, state shall protect wild life forests environmental. इसके अकॉर्डिंग जो भी स्टेट का एरिया है उसका 33% वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए होना चाहिए, या हम लोग सीधे शब्दों में ऐसा कह सकते हैं कि फॉरेस्ट होना चाहिए 33%, एटलीस्ट 33% फॉरेस्ट होना चाहिए। लेकिन यहाँ क्या होता है, जो घास के एरिया है, जहाँ पर घास है, उस एरिया को भी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए बता दिया जाता है कि हाँ ये भी है हमारे यहाँ, इतना परसेंटेज है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए। तो ये था आर्टिकल 48 ए। नेक्स्ट है और इस पार्ट का लास्ट है आर्टिकल 51। इसमें क्या है, state shall promote international peace.
अब देखिए, जितने नेता होते हैं, जितने पॉलिटिशियंस होते हैं, इसी आर्टिकल का यूज़ करके विदेशों में घूमने जाते हैं ज़्यादातर, और इसी के तहत इंडिया यूएनओ का मेंबर है और इसी आर्टिकल के तहत बहुत सारे ऐसे फोर्सेस को बनाया गया है जो शांति कायम रखने के लिए ही है। 1954 में इंडिया ने चाइना के साथ पंचशील एग्रीमेंट साइन किया था और इसी एग्रीमेंट के बाद एक सेंटेंस बहुत ही फेमस हुआ, हिंदी चीनी भाई भाई, वो इसी एग्रीमेंट के बाद फेमस हुआ था। तो एक तरह से ये शांति कायम रखने के लिए था दोनों के बीच, शांति और व्यापार को बढ़ावा देने के लिए ये एग्रीमेंट साइन किया गया था। दोनों के इंटरनल अफेयर्स में कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगा, यही सब कुछ थे। तो ये आर्टिकल 51 के तहत ही किया गया था, क्योंकि आर्टिकल 51 क्या कहता है, इंटरनेशनल पीस को इंडिया प्रमोट करेगा। तो ये था डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स। बहुत ही कम आर्टिकल्स आपको इसमें याद रखने हैं। अब इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं उन क्वेश्चंस को मैं अब बताता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, directive principles of state policy contains in part 2, part 3, part 4, part 5। Part 2 citizenship है, पार्ट 3 फंडामेंटल राइट है, पार्ट 5 यूनियन के बारे में है, इसके सारे एग्जीक्यूटिव्स, लेजिस्लेटिव, ये सारे चीज़ हमें पार्ट 5 में पढ़ने हैं, जो कि इस लेक्चर के बाद में आपको बताऊंगा। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स पार्ट 4 में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following articles contain directive principles of state policy? 30 to 49, 36 to 51, 42 to 56, 28 to 48। तो इसका सही आंसर क्या है? 36 टू 51, ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following article of the Indian constitution directed to establish uniform civil code? मैंने आपको बताया था इसके बारे में। ऑप्शंस क्या है? आर्टिकल 44, आर्टिकल 39, आर्टिकल 40, आर्टिकल 45। देखिए इसमें से मैं आपको आर्टिकल 44, आर्टिकल 40 और आर्टिकल 45 पढ़ा चुका हूँ। आर्टिकल 45 क्या है? जो 14 साल तक के बच्चे हैं उनका केयर और एजुकेशन होना चाहिए। आर्टिकल 40 क्या है? विलेज पंचायत को इस्टेब्लिश करना है। और आर्टिकल 44 है uniform civil code. Next question है, which of the following article speaks about the establishment of the village panchayat? इसके ऑप्शंस हैं आर्टिकल 42, आर्टिकल 48, आर्टिकल 40, आर्टिकल 50। मैंने आपको इसमें से आर्टिकल 48 और आर्टिकल 40 बताया। आर्टिकल 48 क्या है? आर्टिकल 48 है जो भी लेटेस्ट साइंटिफिक रिसर्च होंगे उनके बेसिस पे एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री को बढ़ावा देना है इंडिया में। यह है आर्टिकल 48। इसका सही आंसर क्या होगा? आर्टिकल 40, जो कि विलेज पंचायत को इस्टेब्लिश करने बोलता है। नेक्स्ट है article 51 of the constitution speaks about the welfare of workers, compulsory education, untouchability, international peace. इसमें से देखिए अनटचेबिलिटी क्या है? आर्टिकल 17, कंपलसरी एजुकेशन क्या है? आर्टिकल 21 ए, और इंटरनेशनल पीस जो है ये है आर्टिकल 51।
तो इससे रिलेटेड यही सारे क्वेश्चंस थे जो इंपॉर्टेंट थे। काफ़ी छोटा पार्ट था, इसलिए काफ़ी कम आर्टिकल्स पढ़ने थे और इसीलिए काफ़ी कम क्वेश्चंस थे और इसीलिए ये लेक्चर छोटा था। इसके बाद मैं आपको पार्ट फाइव बताऊंगा, जिसमें UNION EXECUTIVE पढ़ने जैसे president, vice president, council of minister, union legislative जैसे PARLIAMENT, यूनियन जुडिशरी मतलब SUPREME COURT, ये सारी चीज़ें हमें पार्ट फाइव में पढ़ने हैं। जब पार्ट फाइव आप पढ़ लेंगे तो उस समय तक आपका 90% सिलेबस indian constitution का कंप्लीट हो चुका होगा और इसलिए पार्ट फाइव को मैं दो या तीन लेक्चर में कंप्लीट करूंगा क्योंकि इसका सिलेबस थोड़ा सा बड़ा है। तो ये लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। थोड़ी बहुत बैकग्राउंड से कुछ आवाज़ें आ रही थी और मुझे जुकाम भी था, इसलिए आवाज़ भी थोड़ा चेंज लग रहा होगा। मुझे तो प्रॉब्लम हुई है, लेकिन उसके लिए आपको प्रॉब्लम हुआ, I am really sorry for that. फिर भी मैं यही बोलूँगा कि ये video अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम लोग अगले लेक्चर में मिलते हैं। Thanks for watching this video.